टीकाकरण अभियान को लेकर मोदी सरकार फूली नहीं समा रही है। देश विदेश में अपनी तारीफें करने में जुटी है, लेकिन विपक्ष को सरकार पर जरा भी एतबार नहीं है। तभी तो Congress लगातार मोदी सरकार को घेरने में जुटी है। आज भी विपक्षी दल ने ऐसे कई सवाल दागे हैं जो मोदी सरकार की मुश्किलों को बढ़ाते हैं। तो क्यों उठे टीकाकरण पर सवाल, देखिए इस रिपोर्ट में।
देश में टीकाकरण अभियान शुरू हो गया है, लेकिन क्या ये टीका सुरक्षित है? क्या ये आम जनता को मुफ्त में मिलेगा? इन सवालों के साथ ही टीकाकरण अभियान को लेकर विपक्ष ने मोदी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। Congress ने मोदी सरकार से पूछा कि क्या सभी भारतीयों, खासकर वंचितों और गरीबों को मुफ्त टीका लगाने की सरकार की योजना है और ये कब लगाया जाएगा? Congress के प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि सरकार दावा करती है कि टीकाकरण अभियान के पहले चरण में तीन करोड़ लोगों को टीका लगाया जाएगा, लेकिन इस बारे में कुछ नहीं बताया गया कि क्या भारत की शेष आबादी को टीका लगाया जाएगा और क्या ये मुफ्त लगाया जाएगा। उन्होंने कहा, पीएम मोदी और बीजेपी सरकार को जवाब देना होगा कि मुफ्त कोरोना टीका किसे लगेगा, ये मुफ्त टीका कहाँ लगेगा। इतना ही नहीं, Congress नेता ने कहा कि मोदी सरकार के अभियान पर विश्वास नहीं किया जा सकता, क्योंकि पीएम मोदी खुद टीका लगवाने को तैयार नहीं है, जबकि दूसरे देशों के प्रमुखों ने सबसे पहले खुद टीका लगवाया है। वैसे ये सवाल उठना तो लाजमी है, क्योंकि पीएम मोदी ने अभी तक ये नहीं बोला है कि वो वैक्सीनेशन को तैयार हैं, जबकि जो बाइडेन से लेकर कई प्रमुख नेता टीका ले चुके हैं। अब जब तक पीएम मोदी जवाब नहीं दे देते, तब तक विपक्ष शांत नहीं बैठेगा। db live ki report.